नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि clonazepam tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, clonazepam tablet को कैसे लेना चाहिए और clonazepam tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि clonazepam tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और यह भी जानेंगे कि clonazepam tablet को लेने के बाद कितनी देर बाद नींद आनी शुरू हो जाती है और कितनी देर तक clonazepam tablet का असर रहता है। clonazepam tablet का उपयोग मिर्गी और दौरों के इलाज में और एंजाइटी यानी चिंता व तनाव को दूर करने के लिए clonazepam tablet का उपयोग किया जाता है। clonazepam tablet को लेने के बाद नींद अधिक आती है, इसलिए जिन व्यक्तियों को नींद कम आती है या नींद नहीं आती है उन व्यक्तियों को भी डॉक्टर clonazepam tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। इसके अलावा पैनिक डिसऑर्डर होने पर भी clonazepam tablet का उपयोग किया जाता है। पैनिक डिसऑर्डर होने पर व्यक्ति बहुत ज्यादा भयभीत और डरा हुआ रहता है। क्लोनाजेपाम एक सॉल्ट नेम है। clonazepam tablet को क्लोनाफिट, क्लोनोट्रिल और पेट्रिल आदि ब्रांड नेम से भी जाना जाता है। clonazepam tablet 0.25 mg, 0.5 mg, 1 mg और 2 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। अब हम डिस्कस करेंगे कि clonazepam tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। clonazepam tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में क्लोनाजेपाम 0.25 mg tablet या 0.5 mg tablet को दिन में एक बार और रात को सोते समय लेने की सलाह देते हैं। clonazepam tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको clonazepam tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। ज्यादातर व्यक्तियों में clonazepam tablet को लेने के बाद एक घंटे से लेकर दो घंटे के अंदर नींद आनी शुरू हो जाती है और clonazepam tablet का असर छह घंटे से लेकर 12 घंटे तक रह सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में clonazepam tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में clonazepam tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्द होना, मुंह में सूखापन होना, नींद अधिक आना, चक्कर आना, घबराहट होना और दिल की धड़कन तेज हो सकती है। इसके अलावा clonazepam tablet की वजह से याददाश्त कमजोर होना, शरीर में थकान व सुस्ती रहना, दस्त होना या कब्ज होने की समस्या हो सकती है। लंबे समय तक clonazepam tablet का सेवन करने की वजह से शरीर का वजन ज्यादा भी हो सकता है और शरीर का वजन कम भी हो सकता है। clonazepam tablet को लेना बंद करने के बाद कुछ व्यक्तियों में नींद न आने की समस्या पहले से भी ज्यादा गंभीर हो सकती है। महिलाओं में clonazepam tablet की वजह से उनके मासिक धर्म अनियमित हो सकते हैं और clonazepam tablet की वजह से पुरुषों की सेक्सुअल परफॉर्मेंस कम हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि clonazepam tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लंबे समय तक clonazepam tablet को लेने से clonazepam tablet की आदत पड़ सकती है, इसलिए clonazepam tablet को केवल उतने समय तक ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने clonazepam tablet को लेने की सलाह दी है। मायस्थेनिया ग्रेविस होने पर, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन होने पर, लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर और आंखों में ग्लूकोमा होने पर clonazepam tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना clonazepam tablet को नहीं लेना चाहिए। clonazepam tablet के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और clonazepam tablet को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि clonazepam tablet को लेने के बाद नींद अधिक आती है। अगर किसी व्यक्ति को clonazepam tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को clonazepam tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए clonazepam tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को clonazepam tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को clonazepam tablet को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका clonazepam tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।